नमस्कार, शुभ संध्या, Good Evening India. मैं हूं आपके साथ मयंक शुक्ला। दर्शकों, इकबाल कह गए हैं, यूनानो मिस्रो रोमा सब मिट गए जहां से, बाकी अभी तलक है नामो निशा हमारा। कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी, सदियों रहा है दुश्मन दौरे ज़मा हमारा। लेकिन इन सदियों में कुछ घटनाएं दुर्घटनाएं ऐसी हुई जिसका मलाल या यूं कहें दुख आज तक होता है। कई विदेशी हमारे देश आए और हमारे हमारे देश के धर्म, आस्था और श्रद्धा के प्रतीक चिन्हों को, हमारे देश की मूर्तियों को चुराकर अपने देश ले गए। आज वो मूर्तियां हमारे देश की धरोहरें उनके देश की शोभा बढ़ा रही हैं। लेकिन कुछ देशभक्त, कुछ चिंतक, कुछ युवा आगे आए और उन्होंने बीड़ा उठाया, उन्होंने संकल्प लिया कि हम हमारे देश की धरोहरों को एक बार फिर से अपने देश लाकर रहेंगे। India Pride Project के नाम से एक परियोजना शुरू की गई, जिस प्रोजेक्ट से आज विश्व भर के सैकड़ों लोग जुड़ चुके हैं। आज के इस इवनिंग Live शो में India Pride Project से जुड़ी हुई बातें करेंगे और इस विषय पर बात करने के लिए हमारे स्टूडियोज में मौजूद हैं तीन विशेष मेहमान। सबसे पहले स्वागत कीजिए श्री Anuraag Saxena का। He is the founder and coordinator of India Pride Project. Anurag ji, बहुत स्वागत है Good Evening India में।
नमस्कार मयंक जी।
साथ ही हमारे साथ दूसरे विशेष मेहमान जुड़े हैं Dr. David Frawley, एक जाने माने लेखक हैं और पद्म भूषण विजेता हैं। David ji, welcome to the programme.
नमस्कार।
साथ ही तीसरे और अंतिम गेस्ट हमारे साथ जुड़े हैं श्री Nikhil Singh Rajputt, युवा फिल्म मेकर हैं, डायरेक्टर हैं। आपका भी बहुत स्वागत है कार्यक्रम में।
Thank you.
To start with Anurag ji, आखिरकार वो क्या ऐसी बात थी, क्या इंस्टिंक्ट था जिससे आपको प्रेरणा मिली और लगा कि हमें इस India Pride Project जैसे किसी प्रोजेक्ट को शुरू करना चाहिए?
देखिए, मुझे हमेशा से ये लगता आया है कि भारत में जो हमारी विरासत है, जो हमारी धरोहर है, उसकी हम ही ज़्यादा इज्जत नहीं करते, बाकी पूरा देश करता है, बाकी पूरी दुनिया करती है।
जी।
जब कोई टूरिस्ट आता है, जब कोई पॉलिटिशियन आता है, चाहे वो बिल क्लिंटन हो, चाहे स्टीव जॉब्स हो, चाहे जो भी है, वो हमारी रिंग रोड या मॉल देखने के लिए नहीं आते, वो आते हैं हमारी धरोहर देखने के लिए, मंदिर हो, फोर्ट्स हो, चाहे जो हो।
जी।
उसी को हम चोरी होने देते हैं, उसी को हम वैंडलाइज होने देते हैं। वहाँ पे लिख के आ जाते हैं कि Ram, you know, Ram love Sunita, you know, पत्थर के सनम।
हम्म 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 जी।
तो जो India Pride Project था, it was an it was a way for us to reclaim कि जो हमारी विरासत है, जो हमारी धरोहर है, वो वापस लाई जाए।
हम्म हम्म
केवल इसलिए नहीं कि वो सही चीज़ है कि वो भारत में वापस आए, क्योंकि वो दुनिया भर में एक प्रतीक बने भारत की उभरती शक्ति का।
हम्म जी।
हाँ, कि जब आप हमसे स्ट्रॉन्गर थे, जब आप शक्तिमान थे, चाहे वो यूके हो, यूएस हो, जो भी हो, तब आप हमारी धरोहर चोरी करके लेके गए।
हम्म
आज हम शक्तिमान हो रहे हैं तो हम ये वापस लेके वापस देश लाएंगे। तो एक छोटा सा एक आइडियोलॉजिकल सा एक रीज़न था जिसकी वजह से आईपीपी शुरू हुआ।
Obviously. Okay, okay. Uh, Dr. Uh, David, being said, uh, we are not the makers of history.
Yes.
We are made by history. How do you actually define historical heritage?
Well, in India's case, India is probably has the longest uh, historical continuity of any civilization.
Hmm
It has influenced all of Asia, so it has a tremendous heritage. And the heritage can be seen on the ground, in the temples, in the sculpture. It can be seen in the teachings, the books, and the ideas, and also in the movement of people, the Indian gurus today who travel worldwide. But I think that that ground-based heritage also has to be recognized. And what I see in the Indian context is there's not enough pride or appreciation of India's heritage.
hmm
And to some extent, we in the West may appreciate it more, not only at the level of ideas, but even at the level of artifacts.
हम्म, ये आपका बड़प्पन है कि आप विदेशी नागरिक होने के बावजूद जो है भारत के हेरिटेज, भारत की धरोहरों के लिए कार्य कर रहे हैं। निखिल जी, आपने फिल्म मेकिंग को करियर अपना बनाया और इस माध्यम से India Pride Project से जुड़े और अभी आपकी एक फिल्म आपने जो बनाई Blood Buddhas, थोड़ा बताएं दर्शकों को आखिरकार ये मूवी किस विषय में है और ये किस प्रकार से इस इस कॉज को टच करती है।
जी जी। ये इसी कॉज के ऊपर है और मैं एक फिल्म मेकर हूँ और मैं जो मूर्तियाँ हमारी वापस आ रही हैं मैं उसको देख रहा था और जाहिर है बाकी लोगों की तरह प्रफुल्लित भी हो रहा था।
जी। हम्म हम्म जी। हम्म हम्म हम्म
और मैंने सोचा कि ये तो ये एक ऐसी खबर है, ये एक पॉजिटिव ऐसी खबर है जिसे करने में मज़ा भी आएगा, लोगों को भी अच्छा लगेगा।
जी। हम्म हम्म
तो ऐसी कुछ मंशा थी, इस वजह से मैंने अनुराग जी को कांटेक्ट किया ट्विटर पे, क्योंकि ये सिंगापुर में रहते हैं, मैं मुंबई में रहता हूँ।
हम्म जी। हम्म
तो इन्हें कांटेक्ट किया ट्विटर पे, अपनी अपनी कहानी बताई, कहा मैं ये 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 हूँ, और इन्होंने कहा कि मुझे अच्छा लग रहा है, आप आइए मुझसे मिलिए, और वहाँ से ये दौर जो है शुरू हो गया।
जी। हम्म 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 हम्म। अनुराग जी, आखिरकार क्या प्रक्रिया होती है? जैसे आपने कहा कि आप मूर्तियां जो चुरा कर ले जाई गई हैं उन्हें वापस भारत लाने का काम करते हैं, इसके लिए क्या प्रक्रिया, क्या मेथोडोलॉजी और क्या क्या अप्रोच होती है आपकी?
देखिए, इसमें तीन अलग अलग हिस्से होते हैं।
जी।
सबसे पहला तो ये होता है कि हम भारत से कौन सी मूर्ति कब कहाँ कैसे चोरी हुई उसको स्थापित करें, उसको प्रूव करें कि ये हमारे पास वापस आना चाहिए।
हम्म। जी। हम्म
दूसरा इसमें एक प्रोसेस होता है जिसमें हम किसी म्यूज़ियम को या दूसरे देश को कन्विंस करें कि ठीक है, प्रूफ तो है हमारे पास, बट फिर भी आपको ये काम करना पड़ता पड़ रहा है कि आप माने ये बात और आप अपनी तरफ से बोले कि हाँ जी ये मूर्ति हम वापस देना चाहते हैं।
हम्म
तीसरी बात, तीसरा इसमें स्टेज होता है कि जब हम भारत सरकार को पुश करें एंड uh, उसमें ministry of culture, ASI, ministry of external affairs वगैरह होती हैं, कि वो लोग ऑफिशियली एक रिक्वेस्ट रेस करें कि ये मूर्ति वापस आए।
हम्म
तो इसमें तीन अलग अलग फेज़ होते हैं, हर एक में कभी कभी महीने लगते हैं, कभी कभी साल लग जाते हैं।
हम्म हम्म
तो बट इंपॉर्टेंट इसमें चीज़ ये है कि विश्व भर में पिछले चार पाँच साल जो हमारा प्रयत्न हुआ है, विश्व भर में एक मान्यता बढ़ी है, एक रिकग्निशन बढ़ी है आइडियोलॉजिकल लेवल पर कि ये मूर्तियाँ वापस अपने घर जानी चाहिए।
जी। हम्म
हमारी सबसे बड़ी विक्ट्री ये है कि दुनिया ये मानने लगी है कि मूर्तियाँ वापस जानी चाहिए। एक बार आपने प्रेसिडेंट सेट कर दिया, उसके बाद दूसरी, तीसरी, चौथी, दो सौवीं, चार सौवीं, चार हज़ारवीं, आठ हज़ारवीं, चार लाखवीं मूर्ति लाना मुश्किल नहीं होगा।
हम्म बिल्कुल।
तो आज थैंकफुली हम इस स्टेज पे है कि बीबीसी से लेके वॉशिंगटन पोस्ट से लेके सारे ही लोग ये मानने लगे हैं कि ये मूर्तियाँ वापस आनी चाहिए।
हम्म
तो वो जो है एक बहुत बड़ी विक्ट्री है।
हम्म Dr. David, uh, what do you think? Uh, is it just a national heritage issue or is it uh, something beyond that?
Oh, it's an international issue. The same issue is occurring in the Middle East and in other countries.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And it's a special issue via India because India has such a large heritage, and a lot of these artifacts that are being used and stolen and even used for uh, to fund terrorist organizations, as far as that, do come from uh, India.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So it has many levels of application. On one level, it means having more recognition of the value of the Indian art and artifacts, both in India and outside of India.
Mm-hmm.
Also reclaiming some of the heritage that's been taken over the colonial era, but also recognizing the dangers of not controlling the art market relative to India and how it is funding illicit activities at various levels, uh, particularly in India, but even outside.
हम्म यानी कि इसको नेशनल सिक्योरिटी इशू भी कहा जा सकता है। अनुराग जी।
जी जी, इनफैक्ट मैं ऐड करना चाहूँगा डेविड फ्रॉली जी ने जो कहा, हमको लगता है कि ये केवल एक विरासत का मुद्दा है, आर्ट एंड कल्चर को सॉफ्ट मुद्दा माना जाता है।
हम्म जी। हम्म जी।
मैं कई सालों से ये कह रहा हूँ कि ये सॉफ्ट कल्चर का इश्यू तो है ही, उसके अलावा मूर्तियाँ चोरी हो रही हैं दुनिया भर से और उससे आईसिस वगैरह अपनी टेरर फंडिंग कर रहे हैं।
हम्म
यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने एक रेजोल्यूशन निकाला था, रेजोल्यूशन नंबर इक्कीस निन्यानवे, टू वन नाइन नाइन, जिसमें यही कहा गया कि आईसिस और दाएश जो हैं दुनिया के सबसे डेंजरस टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस, उनके कई सोर्सेज ऑफ फंडिंग फंडिंग हैं, जैसे काउंटरफीट करेंसी है, जैसे ड्रग्स हैं, जैसे वो गोला बारूद बेचते हैं, वैसे वो मूर्ति की तस्करी करके भी पैसा कमाते हैं टेरर टेरर एक्टिविटीज़ के लिए।
हम्म हम्म।
तो आज हम इस देश में रिकग्नाइज ही नहीं कर पा रहे कि हमारे ही शिवलिंग चुराए जा रहे हैं।
जी।
क्यों? ताकि बम खरीद के हम ही पे वापस फेंके जाएं। तो ये नेशनल प्राइड का सिक्योरिटी तो हमेशा से था, पिछले कुछ सालों में नेशनल सिक्योरिटी का भी मुद्दा बन चुका है, जो और ज़्यादा डेंजरस है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। आ, क्या लगता है निखिल जी आपको, कितना बड़ा जो है ये, कितना ग्रेव या कितना सीरियस प्रॉब्लम ये हो सकता है नेशनल सिक्योरिटी के लिहाज से?
नहीं हो सकता है, नहीं है, और बहुत सालों से है, क्योंकि दाए
हम्म हम्म हम्म। नहीं, अभी अगर कंट्रोल नहीं किया गया या आप जैसे जो हम कह रहे हैं कि चिंतक लोग आगे नहीं आए या कॉमन मैन को हमने अवेयर नहीं किया, युवाओं को अवेयर नहीं किया, तो कितना और ज़्यादा सीरियस हो सकता है?
जी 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 ये काफ़ी सीरियस और हो सकता है, क्योंकि भारत में कई तरीके के एंटी सोशल एलिमेंट्स हैं।
जी।
जैसे नक्सलिज्म ये कर रहा था, एलटीटीई ऐसा करती थी पहले।
हम्म हम्म। जी। हम्म
जो जर्मनी से जो दुर्गा जी की मूर्ति आई है वो कश्मीर के पुलवामा से चो, चोरी की गई थी कश्मीर इंसर्जेंसी के दौरान।
जी। हम्म हम्म हम्म
जाहिर है क्यों चोरी हुई, वो पैसे कहाँ गए आप सोच सकते हैं।
हम्म
तो ये प्रॉब्लम थी। और अभी आप न्यूज़पेपर खोलिए और हर छः दिन में आप ध्यान दीजिए, आप एक बार ये पढ़ेंगे।
हम्म
अभी दो तीन दिन पहले वो वीडियो वायरल हुआ, किसी ने महाबल वो अपना यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है वहाँ वैंडलाइज किया।
जी।
तमिलनाडु में एक बहुत बड़ी सोने की नंदी की मूर्ति थी, वो चोरी हो गई।
हम्म हम्म।
तो ये हो रहा है,
जी।
होता जा रहा है। और ये पैसे जाहिर है टैक्स टैक्स में तो नहीं दे रहे, जो चुरा रहा है वो सरकार को तो नहीं दे रहा, तो ऐसा है।
हम्म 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 हम्म। गवर्नमेंट सपोर्ट के, के बारे में अगर मैं आपसे बात करना चाहूँ अनुराग जी, कैसे शासन की ओर से मदद मिलती है? क्योंकि यकीनन जब आप किसी विदेशी व्यक्ति से या विदेश से कोई मूर्ति वापस लाने की बात कहते होंगे, it is very difficult to make them agree that that murti belongs to India.
ji Ji
So how do you make people agree to this fact?
जी। देखिए, जैसे हमारे सामने जो पानी का ग्लास रखा हुआ है उसमें half glass full, half glass empty है।
Hmm
गुड न्यूज़ इसमें यह है कि स्वतंत्रता के टाइम से 1947 से लेके 2012-13 तक केवल 13 मूर्तियां वापस आई थी।
जी।
तो पैंसठ साल में 13 मूर्तियां, तो मोटे मोटा मोटा पाँच साल में एक हेरिटेज ऑब्जेक्ट वापस आया।
हम्म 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 जी।
<coughs> सॉरी, पिछले पाँच सालों में 234 मूर्तियां भारत को वापस ऑफर की गई हैं।
हम्म
तो ये एक बहुत ये बहुत ही बड़ा है, कहाँ एक कहाँ 234।
हम्म
और ये केवल नंबर की बात नहीं है, जो मूर्तियां वापस आई, हमारे हेड ऑफ स्टेट में स्टेट ने, मोदी जी ने पर्सनली जाके ये मूर्तियां ली, एंजेला मर्कल से, टोनी एबट से, क्रिस पाम्बा से। माने कि he has elevated this to an issue which is important enough for a head of state.
हम्म
लेकिन इसमें एक डाउनसाइड भी ये है कि जो सरकारी मुलाजिम है, जो बाबू हैं, जिनका एक पुराना काम करने का एक रवैया है, उसको चेंज होने में थोड़ा टाइम लगेगा।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
234 में से काफ़ी मूर्तियाँ ऐसी हैं जो अभी तक वापस लाई नहीं गई हैं।
जी।
तो ये धीरे धीरे होगा क्योंकि ये अवेयरनेस बढ़ाने की बात है।
हम्म।
ये इस तरह का क्राइम है जो लोग इसको क्राइम समझते ही नहीं, चाहे वो पब्लिक हो, चाहे सरकारी बाबू हो, चाहे अब देखिए इतने सालों से बॉलीवुड चल रहा है, हर मुद्दे पे उन्होंने एक पिक्चर बना दी।
हम्म हम्म।
हाँ, इस चोरी जो हो रही है मतलब मुगलों के टाइम से, ब्रिटिश के टाइम से हो रही थी, इस मुद्दे पे पिक्चर बनी नहीं है। अभी Nikhil Singh जी ने आइडेंटिफाई किया है, बॉलीवुड के पहले नुमाइंदे हैं जिन्होंने इस पे मूवी बनाई है।
हम्म।
तो चाहे वो सरकार हो, चाहे बॉलीवुड हो, चाहे सेलिब्रिटी हो, चाहे आम आदमी हो, उनको टाइम लगता है ये सब समझ में आने में।
करेक्ट।
और मैं मैं शुक्रिया करना चाहूँगा Doordarshan का कि आपके माध्यम से लोगों को ये पता चल रहा है। धीरे धीरे बात वो और आगे बढ़ाएंगे। मैं पब्लिक को भी बोलना चाहता हूँ कि आप जाके अपने चार लोगों से बात कीजिए।
जी।
जब चाय पीते हैं, जब कॉफ़ी पीते हैं, जब किसी के घर आना जाना होता है तो उनको बताइए कि यार मैंने सुना इतना बड़ा मुद्दा मुद्दा है।
हम्म हम्म।
यूनेस्को ने कहा है कि पचास हज़ार आर्टिफैक्ट्स चोरी हुए हैं देश से, पचास हज़ार, पर हम जानते ही नहीं हैं।
हम्म हम्म।
न्यूयॉर्क में एक दिन रेड होती है एक डीलर के ऊपर, एक देश एक शहर एक रेड, उसमें 106 मिलियन डॉलर की मूर्तियां बरामद करते हैं वो भारतीय, और ये कोई जानता ही नहीं है।
जी। हम्म हम्म। जी ओके।
तो मैं चाहता हूँ 106 मिलियन डॉलर, तो मैं चाहता हूँ कि आपके व्यूअर से ये कहूँ कि आप लोग इस बात को थोड़ा आगे बढ़ाइए।
106 मिलियन डॉलर एक बहुत बड़ी रकम होती है। जी। हम्म। हम्म हम्म।
ये जंग हम अकेले नहीं लड़ सकते, और लड़े नहीं तो हारना तो हमको है ही, चाहे हम लड़ना चाहें या नहीं चाहें।
जी। हम्म। जी। जी।
इसमें या दो ही ऑप्शन है बॉस, या तो हम विक्टिम बनेंगे या हम विनर बनेंगे।
हम्म हम्म हम्म। जी।
न्यूट्रल इसमें रह ही नहीं पाएंगे। You will be affected by this.
हम्म हम्म। और भारत ने हारना कभी सीखा नहीं है। Doctor David, being a non-Indian, working for Indian culture, Indian heritage, uh, personally, if I ask you, how, how do you feel?
Yes. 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 About this issue.
Yeah.
This issue is very important because we see a lot of Indian artifacts kind of turned into adornments or simply art or museum objects mm-hmm. in the West. Whereas for the Hindus and in the Indic tradition overall, these are sacred objects, objects of worship. Mm-hmm. They have a history, they came from a place, they represent a people, and they show an extension of, we would might say, the colonial mentality, which is to kind of to expropriate and to use what is coming out of India. So it's definitely a matter of India pride, restoring cultural heritage, restoring respect for India's culture. But it's very interesting to note that a lot of the people in the West are willing to do that. There are many Indians themselves who don't give adequate regard to the murtis, to the temples, to the traditions, and don't take this issue seriously because they don't think these murtis are important, and they certainly don't understand the value they have at the art market, but also the importance they have for restoring India's culture, heritage, knowledge traditions overall.
Mm-hmm. Hmm, hmm. Nikhil ji, जो धरोहरें चोरी हो गई हैं उन्हें तो लाना ही है, लेकिन जैसा अनुराग जी ने भी कहा कि जो धरोहरें भारत में हैं उनकी भी केयर ठीक से नहीं हो पा रही है, हम उन्हें भी बर्बाद करने पर तुले हुए हैं।
जी। जी।
इस पर क्या कहना चाहेंगे?
जी। सही है, सैड है।
हम्म, हम्म।
और मुझे लगता है कि मैं चूँकि थोड़ा इनसे यंग हूँ, मैं थोड़ा ऑप्टिमिस्टिक हूँ। मुझे लगता है कि धीरे धीरे लोग इस तरफ सजग हो रहे हैं, थोड़ा सोच रहे हैं।
जी। हम्म, हम्म। जी।
अब मैं नहीं देखता हूँ किसी मॉन्यूमेंट पे लिखा हुआ निखिल लव्स पूजा और एनीथिंग लाइक दैट.
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म।
तो ये ये भी एक चेंज हुआ है, ये पिछले दस साल में चेंज हुआ है।
जी। हम्म, हम्म।
अब शायद ऐसा भी होगा कि अगले पाँच साल बाद अगर गलती से कहीं की मूर्ति चोरी हो जाए तो वहाँ के गांव वाले लोग रोड पे आ जाएंगे, वहाँ पे हंगामा कर देंगे, तो प्रशासन जो है वो प्रेशर में आ जाएगी कि हमें ये केस सॉल्व करना है। और ऐसा हुआ भी।
जी।
अभी हैदराबाद के फोर्ट से निज़ाम के दो तीन आर्टिफैक्ट चोरी हुए थे, वो पुलिस ने तुरंत ही वो केस क्रैक कर लिया।
हम्म, हम्म। जी।
तो मुझे लगता है कि लोग जागरूक हो हो रहे हैं शायद, पर अगर ज़्यादा संख्या में जागरूक हो जाएं तो फिर मज़ा आ जाएगा।
जी। हम्म, हम्म। अ, अनुराग जी, ऐसी कितनी मूर्तियां हैं जो अभी लाना बाकी हैं? अगर कुछ डेटा या कुछ ऐसा स्टैट्स आप शेयर करें व्यूअर्स के साथ।
इसमें स्टैटिस्टिक्स तो बड़े सिंपली ये हैं कि यूनेस्को के हिसाब से, और केवल मूर्तियां नहीं, इसमें कर कई चीज़ें हैं, मैप है, मैन्यूस्क्रिप्ट है, तलवारें हैं, you know मुकुट है, कई चीज़ें हैं।
जी। हम्म, हम्म।
मोटा मोटा पचास जो ऑफिशियल नंबर हमारे पास है वो है कि यूनेस्को कहती है कि पचास हज़ार मूर्तियाँ चोरी हुई हैं और पचास हज़ार आर्टिफैक्ट्स चोरी हुए हैं।
ओके।
ये था नाइनटीन एटी नाइन।
हम्म, हम्म।
उसके बाद से किसी ने संख्या जो है इसका संकलन ही नहीं किया है, नोबडी हैज़ काउंटेड देम।
जी। हम्म।
पचास हज़ार में से मोटा मोटा हमको लगता है कि अगर ठीक से मेहनत की जाए तो आठ से दस हज़ार आर्टिफैक्ट्स हम वापस लेके आ सकते हैं।
हम्म।
इसमें से दो सौ चौंतीस जो हैं वो वापस ऑफ़र किए हैं, अट्ठाईस वापस आए हैं और शून्य ज़ीरो जो है वो वापस मंदिर गए हैं या फोर्ट गए हैं या वहाँ गए हैं जहाँ से चोरी किए गए थे।
ओके। जी।
So our next battle is to ensure that the gods actually go home.
हम्म।
जो हमारी जो आर्टिफैक्ट है, जो मूर्तियाँ है, वो जो भी है, वो जिन लोगों के लिए बनाए गए थे, जिनके वो या भगवान थे या जिनके वो स्वरूप थे, वो वहाँ पे वापस जाके उनका पुनर्स्थापना की जाए, प्राण प्रतिष्ठा की जाए।
जी।
तो मेरे हिसाब से, और ये मैं डेविड फ्रॉली जी से भी अभी बात कर रहा था कर रहा था कि मूर्ति अगर जो कोई चोरी होती है मंदिर से स्पेशली, उसके बाद वो न्यूयॉर्क में हो या न्यू दिल्ली में हो, दोनों ही गलत है।
जी। हम्म।
तो अभी टाइम लगेगा, बट हाँ, द जंग बहुत बड़ी है, हाँ, रास्ता बहुत लंबा है, थोड़ा हमने शुरू किया है, थोड़ा आप साथ दीजिए, थोड़ा पब्लिक साथ दे, तो कट जाएगा।
हम्म। Dr. David, uh, India Pride Project uh, is working like uh, zero employees, zero funding.
Yes, yes.
What do you have to say on this?
Yes, it's a very important uh, topic to give support to. It has a lot of symbolic value.
Mm.
It has spiritual, artistic value. It has an effect internationally, and it connects all of the many of these problems, loss of cultural heritage, cultural pride, issues of national security, issues of understanding the value, the effect, the connections of all these factors of murtis and pujas and the whole sacred value of India. And to think that these murtis that have been energized to worship the divine are sold and stolen and used to fund terrorism is absolutely unthinkable and cannot be allowed at any level.
Mm-hmm.
Other cultures and countries are challenging it simply on art levels, but India has another spiritual level that it must challenge, bringing the gods home and establishing the gods in their own nature, removing them from this uh, horrible network of abuse and now funding of very negative things that is totally opposite their nature and usage.
Mm-hmm. Mm-hmm. जी जी। Anurag ji, कोई सक्सेस स्टोरी आपकी जो हम व्यूअर्स को आप साझा करना चाहें?
इसमें दो लेवल का सक्सेस है मयंक जी। एक तो जिसको हम बोलते हैं टैक्टिकल सक्सेस, कि मूर्तियाँ आइडेंटिफाई होती हैं, नेगोशिएट होती हैं, वापस आती हैं।
हम्म
वो मैंने आपको एग्जांपल दिया कि कितनी कि नंबर कहाँ एक कहाँ तेरह है पैंसठ साल में, कहाँ दो सौ चौंतीस, तो वो तो टैक्टिकल सक्सेस हो गया।
जी।
I think देश के लिए एक और बड़ा सक्सेस है कि जब हमारा देश एक लेवल पे पहुंचा है कि हम वेस्टर्न पावर्स को, इंपीरियलिस्ट पावर्स को बोल सकें कि बॉस जो आप आज तक कर रहे थे वो गलत है, आज के बाद ये एक्सेप्टेबल नहीं है।
हम्म हम्म
हाँ, तो अगर आप इसको देश के साथ तुलना ना करें, इंडिविजुअल्स के साथ तुलना करें, हमारी हिस्ट्री में एक टाइम आया जो वंचित था, चाहे वो लोअर कास्ट हो चाहे गरीब हो जो है, उसने खड़े होके कहा कि बस ठकुराई जो है वो एक्सेप्टेबल नहीं है।
हम्म
ठाकुर से तो हम लड़ लड़ ही रहे हैं, ठकुराई से लड़ रहे हैं। सक्सेस ये है कि दे आज की डेट पे भारत इतना, भारत का स्वाभिमान, भारत का जियोपॉलिटिकल पोजीशन इतना स्ट्रांग हो चुका है कि हम वेस्ट की ठकुराई से लड़ रहे हैं India Pride Project के माध्यम के थ्रू।
हम्म
हाँ, और कई और माध्यम भी हैं। तो for me it is symbolic of the reemergence of India globally.
Ji.
Of the many ways India is reemerging globally, IPP is one of the ways, and I'm so glad that I could be a part of it.
हम्म। कोई ऐसा चैलेंज जो इस पूरी यात्रा के दौरान अभी तक आपने फेस किया हो, बहुत मेजर चैलेंज?
चैलेंज तो मयंक जी एक ही है, केवल लैक ऑफ अवेयरनेस।
हम्म।
जनता जानती ही नहीं है कि उनकी जो धरोहर है, जो पड़ी रहती है, रखी भी नहीं रहती, पड़ी रहती है, वो कितनी मूल्यवान है।
जी। हम्म, हम्म। जी।
<coughs> सॉरी, जनता जानती ही नहीं है कि जो मूर्तियां चोरी हो रही हैं, जो धरोहर चोरी हो रही है, उसका पैसा टेरर फंडिंग में जा रहा है।
जी। हम्म।
जनता जानती ही नहीं है कि जिस पे आप बुरा ना माने तो मैं थोड़ा ग्रोस ये वो कहूँगा कि जो पड़ी रहती है गांव में, जिस पे कुत्ता मूत के जाता है, वो कई करोड़ों में बिकती है विदेशों में।
हम्म।
तो आप अपनी धरोहर का मूल्य समझें। जब आपको कुछ गलत दिखता है तो अपनी आवाज़ उठाएं, अपने लोकल कॉरपोरेटर से, एमएलए से, एमपी से जाके बोलें कि जी ये काम अनुराग जी क्यों करें या ये काम कोई वॉलंटियर क्यों करे, ये काम सरकार को करना चाहिए।
जी। जी, जी, क्योंकि जड़ों से जुड़े रहना बहुत ज़रूरी है। इसमें युवाओं की भागीदारी पर क्या कहना चाहेंगे निखिल जी?
युवाओं की भागीदारी हो रही है, पर इससे ज़्यादा हो सकती है। हमने इस, इस मुद्दे को हेप नहीं बनाया है। जब मैं अपने मित्रों को कह रहा था कि मैं इस पे काम कर रहा हूँ, तो कई कूल मित्र हैं, तो उन्होंने कहा यार ये तो हम देवानंद की फिल्मों में देखते थे, ये तो 1970 का मुद्दा है।
हम्म। जी।
तो मुझे उन्हें समझाना पड़ा कि जी 1970, 80, 90, 2000 में चोरी होती थी, अब वापस आ रही है और अब हम काफ़ी गौरवित हैं कि हाँ जी ये हो रहा है, हम ये कर पा रहे हैं।
हम्म, हम्म। जी, जी।
तो मुझे लगता है कि हमें मल्टी अप्रोच से इसको देखना पड़ेगा, बड़ों को एक अलग तरीके से अप्रोच करना पड़ेगा।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, निश्चित तौर पर अन्याय के खिलाफ आवाज़ उठाना अपनी जगह एक, एक बात है। And Doctor David, like if I talk about importance of our sculptures और our monuments और heritage, uh, as far as our Vedas are consider, uh, co-, concerned, as far as our Upanishads and Puranas are uh, concerned, what do you have to say on this?
Yes. Yes, yes, sir. Well, I've written and I've said that the Vedas are like the pyramids of the mind.
Mm-hmm.
And we honor the pyramids in Egypt, but we forget that there is a corresponding or perhaps even vaster literary knowledge heritage through the Vedas. But it's also curious to note that the whole temple tradition came out of the Vedas, and the ancient temples were built out of certain of the Agni altars and other factors and vratas, etc., we find in the Vedas.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So there should be a continuity of that. But the sacred knowledge is important, but its embodiment through art is always important.
Mm-hmm.
The Bharatanatyam was also the fifth Veda.
Mm-hmm.
So reclaiming India at both levels, the knowledge tradition and also the iconic tradition, is essential to reclaim the full tradition.
Mm-hmm. Mm-hmm. अपने ट्रेडिशंस को, अपने हेरिटेज को अनुराग जी अगर अभी नहीं संवारा गया तो what according to you may be the consequences?
तो इसका एक बड़ा ही सिंपल कॉन्सिक्वेंस है। हमारे पूर्वज हमारे लिए ये जो है ये पूरी संपत्ति छोड़ के गए हैं। This is the wealth of the nation. अगर आपको वो लाखों करोड़ों का कैश या मकान दे के जाते, क्या आप उसको हाथ से जाने देते? नहीं जाने देते। आज अगर हमने इसको रोका नहीं, इसको रिवर्स नहीं किया, तो हमारे बच्चों को उनके पूर्वजों के बारे में, उनकी हिस्ट्री के बारे में, उनके हेरिटेज के बारे में कुछ भी नहीं पता होगा।
हम्म।
उनको दिखेगा मैकडोनल्ड्स, उनको दिखेगी रिंग रोड, उनको दिखेगा मॉल, उनको दिखेगा पब। चारों में मतलब इन चीज़ में कोई प्रॉब्लम नहीं है, but you know culture has to hold on to its civilization.
हम्म।
दो चार ही सिविलाइजेशंस है देश में, मतलब दुनिया में, सॉरी। भारत जो देश है वो तो अभी अभी बना है पिछले सत्तर सालों में। भारत जो सभ्यता है, जो सिविलाइजेशन है, वो सैकड़ों सालों से है। There is so much of continuity that our children need to learn, which they will not if there are no symbols of that civilization.
Correct.
So we need to ensure that those, इन मूर्तियों का अगर आप इसका रिलीजियस वैल्यू छोड़ भी दें, हाँ, सिंपल सी बात करता हूँ, आप अपने घर में अपने जो भी दादा दादी, नाना नानी, बच्चे, उनका फ़ोटो रखते हैं या नहीं रखते?
हम्म, जी।
क्यों रखते हैं? आपको याद नहीं है कि आपके माता पिता या आपके बच्चे या आपके दादा दादी कैसे दिखते हैं? आपको पता है, but they capture a moment in time which was important for for you as a family.
Hmm, hmm.
This heritage captures a moment in time that was important to us as a civilization, right?
Correct.
अगर कोई आपकी फ़ोटो पे you know कोई प्रहार कर दे, तोड़ दे, फोड़ दे, तो आपको गुस्सा आएगी।
हम्म, हम्म।
वैसे ही कोई आपकी विरासत को डिस्ट्रॉय करे तो आपको गुस्सा आनी चाहिए।
जी, जी। Same thing, uh, Dr. David, I would like to ask you also, because these murtis, they are not just the physical structures, they are something beyond that.
Right. Right.
Talking about spirituality or their religious importance, so what do you have to say?
Well, first of all, it's only this really the Hindu tradition that has this prana pratishtha, the elaborate pujas, the regular forms of worship that keep this presence in the murti.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So the power and the honor to the murti is more here than in other country.
And we, we often talk about the Pran Pratishtha.
Yeah, prana pratishtha, uh, because that's putting the spirit into the murti and also putting your spirit into the murti.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Yeah.
So the murti is part of you, you are part of the murti. The murti is the manifestation of the transcendent. Uh, that which has no name and form can also be manifest or communicated to name and form. And through the murti, you can also contact the transcendent and bring it into your daily life and daily work.
Mm-hmm. Ji.
So the murti, there's also the spiritual science, and people today are practicing yoga worldwide, and now they're recognizing the power of ritual, the importance of puja, the bhakti yoga that goes along with it.
Mm-hmm.
And this is also, this India Pride is about restoring that greater honoring of the heritage, not just taking it back at material or political, but at cultural levels.
Yeah. The positivity and the positive aura that we get.
Yes.
Uh, चलते चलते concluding comments आपसे चाहेंगे निखिल जी।
अ, मैं ये कहना चाहूँगा कि इस, इस पूरे कहानी में कई हीरोज़ हैं और कई विलन्स हैं, परंतु जो सबसे बड़ा हीरो है, जो अभी जिसकी एंट्री नहीं हुई है सीन में, वो शायद भारत का युवा है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और इसकी एंट्री कब होगी? जब इस हीरो की एंट्री होगी इस कहानी में, तो बहुत तालियां और बहुत सीटियां बजेंगी।
जी। अनुराग जी, चलते चलते दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे, भारतवासियों को क्या संदेश देना चाहेंगे, अपने इस प्रोजेक्ट के बारे में क्या कहना चाहेंगे?
मैं निखिल जी जो कह रहे हैं उसी को एक्सटेंड करना चाहूँगा कि भारत का युवा वर्ग जो है, जिस लेवल की शक्ति है आप इसको इमेजिन नहीं कर सकते।
हम्म, हम्म। जी।
ये शक्ति कई चीज़ों में आज की डेट पे मैं कहूँगा वेस्ट तो नहीं कहना, बट रीडायरेक्ट हो रही है। जिस दिन भारत का युवा वर्ग बैठ के डिसाइड करे कि हम अपने देश को, हम अपनी सिविलाइजेशन को, अपनी सभ्यता को दुनिया का नंबर वन बनाएंगे, उस दिन इनको कोई नहीं रोक सकता।
जी।
आज के डेट पे अगर 20-25 साल के लड़का लड़के अगर 10 साथ में आ जाए तो सामने वाला डर जाता है।
हम्म।
आप सोचिए अगर 100, हज़ार, लाख, 10 लाख, 1 करोड़, 10 करोड़ युवा साथ में आके बोले कि बॉस हमारे लिए ये ज़रूरी है कि हमारे माँ बाप की जायदाद आप कैसे लेके गए, आपकी हिम्मत कैसे हुई लेके लेके जाने की, और आप वापस कीजिए वरना देखिए।
जी। हम्म। हम्म, हम्म। जी।
जिस दिन ये एक फीलिंग आ गई, जिस दिन ये कॉन्फिडेंस आ गया हमारे युवा वर्ग में, उस दिन दुनिया की कोई ताकत, दुनिया क्या, दुनिया के बाहर की कोई ताकत हमें रोक नहीं सकती कि भारत, you know, that we will bring our bads home, gods home, and we will ensure that India is repositioned on the world maps through its regained pride.
हम्म। जी। hmm, hmm. जी, जी, निश्चित कोई भी बड़ी ताकत जो है हमको रोक नहीं सकती। Doctor David, being said, it is not the height of the mountain but the small pebble in your shoe that uh, stops you from climbing the mountain. चलते चलते, your concluding comments on this issue.
Yes, <clears throat> it is part of this awakening of India, not just simply as a nation or a culture, but as a great civilization with its own traditions, its own heritage, its own value.
Yeah.
And my point is that there should be a new dialogue of civilizations going on, where India is not just put in the shadow of the West or a footnote to the West, but honored directly for its contributions, not only in spirituality, which are recognized, but also in art, culture, science, mathematics, and so many other areas. This is a good symbol. It is also has value on all levels and even national security, so it should be brought into India's pride as it is so amply, uh, named.
Ji.
तो कुल मिलाकर अन्याय के खिलाफ आपने जो आवाज़ बुलंद की है, हम तो ये आशा करते हैं अनुराग जी, डॉक्टर डेविड, निखिल जी कि आप अपने इस प्रोजेक्ट में सफल हों और आपके साथ कई लोग साथ में जुड़े, धर्म की जय हो, अधर्म का नाश हो, और हम हमारे देश की जो विरासत हमारे देश से चली गई है उसे पुनः जो है हमारे देश में ला सकें। आज के इस कार्यक्रम में आप तीनों ही मेहमानों का हम शुक्रिया अदा करते हैं जो आप जुड़े और आपने इतनी अच्छी जानकारियाँ हमारे दर्शकों तक प्रेषित की। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया।
नमस्कार।
तो दर्शकों, अब हम आगे बढ़ते हैं और बीते दिन आयोजित भारतीय रंग महोत्सव के बारे में एक रिपोर्ट दिखाते हैं आपको। Have a look.
राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में 20वें अंतर्राष्ट्रीय नाट्य समारोह भारत रंग महोत्सव की शुरुआत हो चुकी है। एक फरवरी से लेकर यह महोत्सव 21 फरवरी तक चलेगा। एशिया के सबसे बड़े थिएटर फेस्टिवल का आयोजन दिल्ली के मंडी हाउस में स्थित राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय यानी एनएसडी द्वारा हर साल किया जाता है। भारत रंग महोत्सव के दौरान राष्ट्रीय राजधानी में नवासी नाटक आयोजित किए जा रहे हैं।
একটু বেশি ভালো হয়ে যায়। আসলে আমার স্বামীর বধিনতা আমাকে বদ্ধ পাগল করে দেয়, এরকম চলতে পারে না। শুনুন, দিনের পর দিন ওর সাথে আমার কোনো শারীরিক সম্পর্ক নেই।
আমি বুঝি না সবকিছুকে তুমি এই পাবলিক করে দিয়ে কি মজা পাও।
আচ্ছা ঠিক আছে, তাহলে আমি ইউটিউব থেকে তোমার গানটা বাজিয়ে শোনাই।
জীবন যেখানে যেমন কখনো ধূসর বরং, তবুও ছুটে চলি প্রতিদিন।
इसके साथ ही रंग महोत्सव के दौरान NSD campus street play, ambience show और थिएटर बाजार से भी गुलजार है, जहां तमाम तरह के उत्पादों और लजीज व्यंजनों की भरमार है। यूथ फोरम शो में दिल्ली के करीब 50 कॉलेजों की ड्रामेटिक सोसाइटियों ने भी हिस्सा लिया है, जो रोजाना अलग-अलग प्रस्तुतियां दे रही हैं। आइए आपको दिखाते हैं मीडिया और जुवेनाइल जस्टिस पर किए गए नुक्कड़ नाटक के कुछ अंश, जिनका मुख्य उद्देश्य लोगों को इन विषयों के बारे में जागरूक करना है।
मीडिया, पूरा न्यूज़ मीडिया देखा जाए तो इसकी क्या अब हालत हो गई है, या फिर सही शब्दों में बोला जाए तो क्या दुर्दशा हो गई है कि एक तरफ तो ये सरकार से भी बहुत ज़्यादा बंदिशों से घिरा हुआ है, तो हमारा जो भी पूरा, अ, प्ले है वो इसी के इर्द गिर्द घूमता है। और हमने कोशिश करी है कि कैसे हम एक पत्रकार की पूरी लाइफ को शो करें, पूर-, उसके पूरे जीवन काल को यहाँ पर हम अच्छे तरीके से पिक्चराइज कर पाएँ। और हम अपने प्ले से यही चाहते हैं कि अगर कोई भी इसे देखे तो बस ये सोचे कि न्यूज़ मीडिया चौथा स्तंभ है हमारी लोकतंत्र का।
जो तुम देखो वो भी सही। इसी प्रकार लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहलाती है पत्रकारिता। हर बार खंडित होती है ये प्रश्न पूछ।
प्रश्न।
प्रश्न बहुत करते हैं ये लोग, लगता है भूल गए पिछली बातें। जब बल काम नहीं आता तो नीति काम आती है, और नीति कहती है कि मैं तुम्हें कमजोर करूं, दाग लगाऊं तुम पर देशद्रोह का और तुम्हें देशद्रोही कहूं, तुम्हारे हर शब्द पर मानहानि लगा चक्कर कटवाऊं तब तक जब तक तुम्हारे पैरों के तलवे घिसकर फकीर ना हो जाएं। तुम्हारी आजाद कलम को ईश निंदा की बेड़ियों में जकड़ कर नेस्त नाबूद कर दूं।
आज जो हमने प्ले दिखाया उसका थीम था जुवेनाइल होम्स। मतलब आज हमने मेजर ये चीज़ कवर करी अवेयरनेस कि बहुत लोग बहुत लोग हैं अभी यहाँ पर, मैक्सिमम परसेंटेज ऑफ लोगों को पता ही नहीं होता कि जुवेनाइल होम्स होते क्या हैं और जुवेनाइल बच्चे कौन होते हैं। तो आज हमारा मेजर मोटिव था यहाँ पर आके लोगों को अवेयर करने का।
जी सर,
और हम पूरे साल एक दिन होता है एनएसडी, जहाँ हम बहुत वेट करते हैं एनएसडी में आके परफॉर्म करने का।
के उठने का टाइम नौ बजे उनका ब्रेकफास्ट टाइम,
काका, काका उठिए ना। क्या है? काका नाश्ते का टाइम हो गया। नाश्ता करना है। खा लिया? जा जाके सो जा।
बारह बजे उनका स्टडी टाइम।
चलो चलो, काम पे लगो सारे, जल्दी कर।
हरी को शायद सही सजा तो नहीं मिली, पर हाँ सही सलाह जरूर मिली। और शायद जुवेनाइल होम में हमें, मेरा मतलब उन्हें, सही सलाह की जरूरत है, सजा की नहीं।
एनएसडी मतलब <laughs> मेरे लिए तो हेवन है, मतलब मुझे पर्सनल एनएसडी बहुत पसंद है और यहाँ का ऑरा ही बहुत डिफरेंट होता है। यहाँ परफॉर्मेंसेस देखकर बहुत अच्छा लगता है और आज जो मैंने परफॉर्मेंसेस देखे हैं उसमें सबसे पहला मैंने देखा मोतीलाल का, जिन्होंने काफ़ी अच्छे मीडिया के ऊपर पॉइंट्स कवर किए थे जो हम यूजुअली इतना नहीं देख पाते, जो कि हमें नहीं दिखाया जाता। हमने काफ़ी कुछ देखा अभी। उसके बाद मेरा खुद का कॉलेज शहीद राजगुरु ने परफॉर्म किया जिसका टॉपिक जुवेनाइल होम्स था और टू बी वेरी ऑनेस्ट ऐसा नहीं है मैं उस कॉलेज से हूँ इसलिए, लेकिन उन्होंने काफ़ी अच्छे अच्छे पॉइंट्स कवर किए। इवन मोतीलाल ने भी बहुत अच्छे पॉइंट्स कवर किए मीडिया के ऊपर, जो कि डेली हम जो नॉर्मल कॉमन, जो कॉमन जो लोग होते हैं वो सिर्फ न्यूज़पेपर या न्यूज़ देखकर जो चीज़ सच नहीं होती उसको भी सच मान लेते हैं, लेकिन यहाँ पर उन्होंने सब कुछ बताया है कि एक्चुअली हमें उस चीज़ को समझना चाहिए, पढ़ना चाहिए ध्यान से और उसको चेकआउट करना चाहिए दूसरी साइड से भी कि वो एक्चुअली सच में है या नहीं है।
एनएसडी में एक दिल में सुकून मिलती है, कल्चरल एक्टिविटीज़ देखने को मिलती है जो काफ़ी अच्छा लगता है।
खास बात यह है कि यहाँ पे दूसरे शहरों से, सारे शहरों से एक्टर्स आते हैं, परफॉर्म करते हैं और उनका अलग अलग विचार जो होता है हम लोग को देखने को मिलता है, जो काफ़ी सुंदर है, काफ़ी खूबसूरत है। और जबकि आप एनएसडी में खड़े हो तो ये एक्टिंग का गढ़ ही है, तो हर लाइन यहाँ पे एक्टिंग होती है।
नुक्कड़ नाटक के अलावा एम्बियंस प्रस्तुतियों में लोक नृत्य और अन्य परंपरागत कलाएं भी पेश की जा रही हैं। ये है महाराष्ट्र का सबसे लोकप्रिय और प्रसिद्ध लोक नृत्य लावणी।
सर हर मंडे तो नहीं आ पाता, हाँ दो हफ्ते में एक बार। तो ईटानगर वैसे राजस्थान बहुत सारे होते हैं, मतलब पचास लोग तो होते हैं। एंकर में तो मैं अकेला हूँ। आज पूरा प्रोडक्शन टीम तो पूरा होता है, ओबी जाती है, पूरी ओबी वैन जाती है।
लावणी के बारे में ऐसा कहा जाता है कि लावणी श्रृंगारिक है।
अब कल कुरुक्षेत्र में है।
अ, कोई भी लोककला प्रकार धीरे धीरे अस्तित्व में आता है और वो धीरे धीरे ग्रो होता है।
अच्छा अच्छा, हाँ हाँ
तो लावणी मतलब तमाशा का एक भाग है।
अच्छा अच्छा, हाँ उन्हीं का तो है ही प्रोग्राम बहुत।
तो तमाशा में ऐसे होता था पहले कि तमाशा में गण, गवळण, बतावणी, लावणी और उसके बाद वग होता है।
यहाँ ये लाइट करके सीधे भागेंगे।
तो एंड लावणी जो शुरू हुई उसमें लावणी का मतलब होता है कुछ लगाना या कुछ देना।
झांसी में पदस्थ होंगे पर जेएस तो यही होंगे ना। हाँ हाँ।
लावणी एक शब्द जो है वो एग्रीकल्चर से भी आया है।
जिस तरह की आप लोग रास देखते हैं कृष्ण और राधा का, और लावणी आपने देखी तो आपको बहुत ही अच्छा लगा और कुछ अलग सा लगा कि अरे ये तो ज़्यादा कुछ श्रृंगारिक है, लेकिन ये श्रृंगारिक होते हुए भी ये आध्यात्म से जुड़ा हुआ है।
रंग महोत्सव के अंतर्गत अलग-अलग नाटकों का आयोजन भी आसपास के सभागारों में किया जा रहा है।
सर पाँच बजे तक का होगा पूरा।
तो आइए आपको दिखाते हैं पगला घोड़ा नामक इस नाटक का ये भाग।
कभी इसी तरह मालती, नीली और लक्ष्मी भी जलकर राख हो गई थी। प्यार में हमें ही क्यों बार बार जलना पड़ता है? क्यों? चाहे कुछ भी करो, हार तो हमारी होती है, एक निश्चित हार।
क्या हुआ? अरे कहाँ खो गए आप लोग? ताश नहीं खेलना है।
आम का पत्ता जोड़ा जोड़ा, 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 मारा चाबुक दौड़ा घोड़ा, आम का पत्ता जोड़ा जोड़ा, मारा चाबुक दौड़ा घोड़ा, आम का पत्ता जोड़ा जोड़ा, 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 थोड़ा रास्ता खड़ी हुई आता है ये पगला घोड़ा।
तो देखा आपने भारत के कला, संस्कृति और साहित्य के इतने सारे रंग इस भारत रंग महोत्सव में दिखाई पड़े। आइए अब आगे बढ़ते हैं दर्शकों। ऐसा कहते हैं the one who fails to plan he plans to fail. Planning का महत्व हमारे जीवन में भी है। अगर व्यक्तिगत Budget की बात करें या अगर समूचे देश की बात करें तो सरकार के द्वारा हर साल Budget बनाया जाता है, जिसमें शासन के द्वारा, सरकार के द्वारा आने वाले वित्तीय वर्ष में क्या खर्चे होंगे, कितनी आमदनी होगी, इसका एक पूरा एस्टिमेट बनाया जाता है। अब की बार का Budget यूनियन Budget अंतरिम Budget रहा है। हमारे इस सेकंड सेगमेंट में हम बात करेंगे अंतरिम Budget और ख़ास तौर पर इस Budget में कंज्यूमर्स यानी उपभो-, उपभोक्ताओं के लिहाज से क्या कुछ प्रावधान नए देखने को मिले हैं। इस विषय पर चर्चा के लिए हमारे साथ जुड़े हैं एक विशेष मेहमान। आ, स्वागत कीजिए श्री नितिन सक्सेना जी का। आप कंज्यूमर एक्टिविस्ट हैं, साथ ही जर्नलिस्ट हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है नितिन जी कार्यक्रम Good Evening India में।
Thank you.
Nitin ji, अगर बातचीत की शुरुआत करें, एक लेमैन के लिए, एक सामान्य व्यक्ति के लिए ये Interim Budget या अंतरिम Budget क्या है?
ये जब इलेक्शंस आते हैं उसके कुछ समय के लिए कुछ समय रह जाता है तो उसमें एक Interim Budget का प्रावधान होता है जिसमें रेगुलर जो खर्चे हैं जैसे सैलरीज हैं और जो सरकार की योजनाएँ के जो खर्चे हैं वो मीट आउट हो जाए, उसके लिए ये Interim Budget कहा जाता है।
जी। जी।
ये एक तरह से कुछ ही लिमिटेड पीरियड के लिए रहता है तो इसलिए इंटरिम का नाम दिया गया है।
हम्म, हम्म।
और जो सरकार जो चल रही होती है, जो इसका उसका जो पिछला जो Budget होता है वही Budget एक तरह से प्रोलॉन्ग हो जाता है नेक्स्ट ईयर के लिए भी।
जी। हम्म, हम्म। ओके, ओके। अगर टेक्निकली बात की जाए तो नॉर्मल Budget से ये Interim Budget कैसे डिफरेंट होता है, कैसे अलग होता है?
इसको फुल फ्लैश नहीं किया जा सकता, सरकार कोई मेजर पॉलिसी इसके अंदर नहीं कर सकती इस तरह के Budget में, कोई इस तरह के लुभावने चीज़ें नहीं कर सकती।
हम्म, हम्म।
बस ये है कि एक रोज़मर्रा की जो ज़िंदगी की जो चीज़ें हैं वो मीट आउट हो जाए, वो उसी का ही प्रावधान होता है, जिससे कोई मेजर डिसीजंस नहीं हो सकते, कोई मेजर पॉलिसीज चेंजेस नहीं हो सकती।
जी। जी।
जो पुराना जो Budget है उसी को ही प्रोलॉन्ग करके वही Budget चलता रहता है।
जी, यानी कोई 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 बड़ी योजना जो है नहीं बनाई जा सकती।
योजना वो नहीं रहता। हम्म।
अगर कंज्यूमर्स की बात करें, जैसे कि आज हमारा विषय भी है नितिन जी, कंज्यूमर फ्रेंडलीनेस या कंज्यूमर उपभोक्ता के नज़रिए से इस Budget में क्या नए प्रावधान देखने को मिले हैं, थोड़ा प्रकाश डालें इस विषय।
जी। देखिए, ये जो Budget, Interim Budget भी जो इस सरकार ने जो दिया है, ये बहुत ही ज़बरदस्त Budget दिया है। एक तरह से इसको बोलेंगे कि कंज्यूमर जो एक नॉर्मल जो एक एक आम उपभोक्ता का Budget है, क्योंकि जिस तरह का उन्होंने टैक्स में रिबेट दी है, ढाई लाख से सीधे पाँच लाख तक कर दिया कि आपको कोई टैक्स नहीं देना, और एक फार्मर्स को उन्होंने जो बेनिफिट्स दिए हैं कि हर साल उसको छः हज़ार रुपये तक मिलते रहेंगे, जिसके पास छोटी ज़मीन है, जो बेचारा बहुत गरीब है, उसको बीज वगैरह ख़रीदने के लिए या छोटी मोटी चीज़ें ख़रीदने के लिए एक छोटा सा दिया है कि रिलीफ दिया है उसको कि आप वो ख़रीद सकते हैं।
हम्म, हम्म। जी। हम्म हम्म। जी।
और तीसरा एक श्रमिक को दिया है जो डेली वेजेस जो लोग थे, जो बेचारों की कोई फ्यूचर नहीं था, जो बेचारे काम कर रहे होते हैं और उनको कोई पता नहीं कि आगे ज़िंदगी में हमारी कैसी चलेगी, साठ साल के बाद हमारा क्या होगा।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
एक सरकार में जो आदमी काम करता है, जो बिजनेसमैन होता है, तो वो तो ये देख लेता है कि भाई मैं पचास साल साठ साल के बाद मैंने इतना अर्न कर लिया कि मेरी डेली रूटीन की चीज़ें भी आगे की लाइफ में चलती रहेंगी, परंतु उस गरीब का क्या होगा वो अभी तक किसी सरकार ने सोचा नहीं था।
हम्म हम्म। हम्म। जी।
इस सरकार ने ये चीज़ सोची है कि उसको तीन हज़ार रुपये per month after sixty years मिलेंगे, पर उसमें उसके अंदर एक ब्रैकेट ये दिया है कि अट्ठारह साल की अगर आयु है तो उसको सिर्फ पचपन रुपये पर मंथ देना पड़ेगा अप टू सिक्सटी ईयर्स।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
अगर उनतीस साल की अगर ये आयु है तो उसको सौ रुपये पर मंथ देना पड़ेगा, और चालीस साल की अगर आयु है तो उसको साठ साल जब तक उम्र आती है तब तक उसे दो सौ रुपये देना पड़ेगा। ये बड़ा नॉमिनल अमाउंट है, एक आदमी इतना दे सकता है अपने जो पंद्रह हज़ार से रुपये के नीचे जो कमा रहा है तो इतना तो वहन कर सकता है।
जी। हम्म हम्म।
उसके बाद उसकी लाइफ एक प्रॉपर चल सके तो उसके लिए सरकार ने उसको तीन हज़ार के लिए।
जी। जी। नितिन जी, केंद्रीय Budget के साथ चूँकि हर राज्य में राज्य का Budget होता है, स्टेट बजट्स होते हैं, तो स्टेट Budget का क्या इम्पोर्टेंस आप देखते हैं?
देखिए, ये जो सेंट्रल Budget होता है वो पूरा राज्य को भी अपनाना पड़ता है, परंतु राज्य की कई चीज़ें अलग अलग होती हैं कि वो इसको अपनाए ना बनाए, कितना रिलीफ दे।
जी। जी।
चाहे रियल एस्टेट सेक्टर्स देख लीजिए, वो एक स्टेट सब्जेक्ट है कि उसमें कितना रिलीफ अगर वो प्रॉपर्टी के रजिस्ट्रेशन में अगर देना चाहे कि सात परसेंट अगर चल रहा है तो उसको पाँच परसेंट कर सकती है वो स्टेट गवर्नमेंट।
हम्म हम्म।
किसानों के लिए अगर कुछ बेहतर कोई योजना लेकर आनी चाहिए तो वो स्टेट गवर्नमेंट अपने फंड से वो और उनको दे सकती है।
हम्म
ऋण माफ़ जैसे अभी कुछ हुए, कुछ स्टेट गवर्नमेंट्स ने करें, तो इस तरह के प्रलोभन स्टेट गवर्नमेंट्स के पास अपने अधिकार होते हैं, उनके पास अपना पैसा होता है जो उसने किसी तरह से कंज्यूमर से वहाँ के जो रहने वाले हैं उनसे लिया है और उसका प्रलोभन वो अपने नागरिकों को उनको सेवा देने के लिए वो कर सकती है।
हम्म। जी। हम्म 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 हम्म। जी। हम्म। जी।
तो ये दोनों अलग अलग हैं, सेंट्रल अपना देता है, स्टेट अपना देता है।
हम्म हम्म।
ये ज़रूरी नहीं है स्टेट उसी चीज़ को फॉलो करे, इतना ही करे, हो सकता है उसमें और भी रिलीफ दे दे।
हम्म।
तो इस ये स्टेट स्टेट Budget.
जी। जी। नितिन जी, अगर कंज्यूमर्स के लिहाज से बात की जाए, कंज्यूमर्स आखिरकार वर्तमान परिप्रेक्ष्य में क्या चैलेंजेस फेस कर रहे थे और कैसे इस Budget, अंतरिम Budget ने उन्हें रिलीफ दी है?
देखिए देखिए इस देश में हम सवा सौ करोड़ लो, लोग हैं, पर अगर देखा जाए सिर्फ चार परसेंट ही लोग टैक्स देते हैं। तो एक तो टैक्स कंज्यूमर कम दे रहा है, जो एक नागरिक है वो टैक्स इस सरकार ने कुछ बढ़ाया है लोगों को, जो पहले बिल्कुल नहीं दे रहे थे, तीन परसेंट दे रहे थे, उसको चार साढ़े चार परसेंट किया है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
ये नोटबंदी और जीएसटी के के फैसले के बाद हुआ है।
जी। हम्म हम्म। जी।
ये बहुत ही अहम फैसला था जिसके कारण कंज्यूमर को टैक्स देना पड़ा, तो टैक्स रेवेन्यू बढ़ी है।
हम्म हम्म। जी।
तो अब ये हो रहा है कि अगर कंज्यूमर अगर रेगुलरली अपना टैक्स दे ऑनेस्टली, तो ये देश वास्तव में एक सोने की चिड़िया वापस बन जाएगा।
जी। हम्म हम्म। हम्म।
ये प्रॉब्लम आ रही है कि कंज्यूमर जूझ रहा है, सिर्फ 96% लोग ऐसे हैं जो टैक्स नहीं दे रहे, सिर्फ 4% ही लोग ऐसे हैं जो टैक्स दे रहे हैं।
हम्म।
अगर ये लोग लोगों का दायरा और बढ़ जाए तो जो चैलेंजेस हैं कंज्यूमर्स के पास, जिस तरह से इलेक्ट्रिसिटी प्रॉपर कई जगह नहीं है जो इस सरकार ने करी है, आपके पास है ना नहाने धोने के लिए बाथरूम्स नहीं है, वो इस सरकार ने किए हैं।
हम्म हम्म। जी। जी।
आपको जितना कर सकती है एक पाँच साल के अंदर इतना सरकार ने किया है, और फिर भी कंज्यूमर जूझ रहा है कि अच्छे हॉस्पिटल्स नहीं है, आपको बीमारी हो जाती है तो कोई पता नहीं है, क्वालिटी ऑफ एयर इतनी पॉल्यूटेड है तो वो कंज्यूमर को नहीं मालूम कि कब मैं बीमार हो जाऊं, कब मेरे साथ क्या प्रॉब्लम्स आ जाएं, ये नहीं मालूम।
हम्म हम्म हम्म। जी। जी। हम्म।
आप है ना रेलवे में जा रहे हैं तो रेलवे की साफ़ सफाई नहीं है। इस सरकार ये भी देख रही है, बायो टॉयलेट्स वगैरह बना रही है, अभी उनका इस प्रोग्राम चल रहा है जिससे एक एसएमएस पर आप है ना बायो टॉयलेट्स में अगर कोई ट्रेन में गंदगी है तो उसकी सफाई हो जाएगी एक एसएमएस से।
हम्म। जी।
तो सरकार तो बहुत कुछ कर रही है और ये चैलेंजेस काफ़ी कुछ कंप्लीट भी हो रहे हैं। अगर ये सरकार और पाँच साल और चले या दस साल और चले तो जो जो एक तरह का बैरियर था वो काफ़ी कुछ ठीक हो जाएगा।
हम्म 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 हम्म। जी जी। नितिन जी, अगर डायरेक्ट टैक्स की बात करें तो डायरेक्ट टैक्स में क्या बड़े बदलाव इस Budget में सरकार ने किए और इससे कैसे कंज्यूमर पर असर पड़ेगा?
हम्म। टैक्सेस एक एक ये जो हो गया, ये अब जीएसटी का मामला हो गया है।
जी।
तो जीएसटी की एक मीटिंग्स होती हैं हर क्वार्टरली, उसके अंदर ये टैक्सेस का पता चलता है कि हाँ इन चीज़ों पर आपने टैक्स घटाया।
हम्म। जी नहीं, डायरेक्ट टैक्स की अगर मैं बात करूं, प्रत्यक्ष कर की अगर बात करूं, इनकम टैक्स की बात करें या
हाँ, इनकम टैक्स में जो हमने पहले बताया था कि पाँच लाख तक का अब आपको कुछ नहीं देना, और उसको अगर अगर आपको सारी रिबेट्स लेते हैं तो नौ साढ़े नौ लाख रुपए तक आप जाते हैं, तो इसके जिसके पास इतनी अर्निंग्स हैं तो उसको कोई टैक्स नहीं देना है।
जी। हम्म हम्म। जी। जी।
सबसे बड़ी बात यह है।
जी जी।
और दूसरी बात यह है कि इसमें स्लैब चेंज नहीं हुआ, जो कंज्यूमर चाह रहा था कि स्लैब चेंज हो जाता तो वो ज़्यादा बेटर था, कि क्योंकि पाँच लाख से अगर एक हज़ार रुपये भी अगर ऊपर कंज्यूमर की अर्निंग है पब्लिक सेक्टर या गवर्नमेंट सेक्टर वाले की, तो वो ट्वेंटी परसेंट टैक्स ब्रैकेट में आ जाएगा।
जी, एक और जो बद, बदलाव की, हाँ जी। जी। हाँ जी। जी। हम्म हम्म। जी जी। जहाँ तक बात टीडीएस की अगर की जाए, जो सेविंग्स पर इंटरेस्ट की जो छूट बढ़ाई गई, इससे आपको नहीं लगता इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा इकोनॉमी में और इकोनॉमिक ग्रोथ की अगर मैं बात करूं तो कैसे देखते हैं?
जी जी। देखिए एवेन्यूज़ बहुत हैं, पर जो गर, जो लोगों के पास एवेन्यूज़ समझ नहीं आ रहे थे वो फिक्स्ड डिपॉजिट्स में जाता है, क्योंकि इन्वेस्टमेंट के एवेन्यूज़ कंज्यूमर्स के पास बहुत हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, स्टॉक मार्केट्स हैं, रियल इस्टेट है।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
अगर वो फिक्स्ड डिपॉजिट्स में जाता है, वो दस हज़ार रुपये के ऊपर ही उसको टीडीएस लगता था, अब वो नहीं लगेगा।
जी। हम्म हम्म हम्म।
एक ये रिलीफ हुआ है। जैसे सीनियर सिटीज़न का पहले ही पचास हज़ार था, अब एक नॉर्मल कंज्यूमर्स के लिए भी सब आम जनता के लिए भी वो पचास हज़ार हो गए।
जी।
ये एक बेहतरीन स्टेप ये भी इस सरकार ने लिया है कि बार बार उसको इनकम टैक्स रिफंड्स वगैरह के दरवाजे नहीं खटखटाने पड़ेंगे।
जी। हम्म जी जी जी।
तो हाँ,
किसानों के लिहाज से अगर बात की जाए नितिन जी, किसानों को क्या सौगात मिली है या आ, क्या चैलेंजेस जो किसानों के समक्ष थे जो इस Budget ने दूर किए?
किसानों के साथ यही प्रॉब्लम्स थी कि आपकी खेती ठीक नहीं थी तो उसका इंश्योरेंस का पे, पेमेंट नहीं मिलता। एक ये चैलेंजेस अभी भी हैं कि उस किसान को नहीं मिलता। परंतु जहाँ तक कि छोटे किसान की बात हो रही थी जो सुसाइड कर रहा था, उसकी तरफ एक यही था कि ऋण माफ़ी कर दिया जाए। पर एक ये एक ये रेगुलर एक तरह की बात नहीं है कि भाई आप हर बार ऋण माफ़ कर दो।
जी।
किसान को कुछ दो, कुछ उसके साथ कुछ करो, तभी आप ऋण माफ़ की बात करेंगे।
हम्म। हम्म।
जो इस सरकार ने किया है कि भाई छोटे किसान के उसने डेफिनेशन में लेकर आया किया जिसके बाद दो हेक्टर की ज़मीन है, उसको हम छः हज़ार रुपये सालाना देंगे जब बीज खरीदने के लिए, सॉइल खरीदने के लिए, पेस्टिसाइड्स खरीदने के लिए।
जी। हम्म। जी। हम्म।
तो एक छोटा सा एक एक तोहफा ज़रूर दिया है। हो सकता है आने वाले टाइम में ये रकम और बढ़ा दी जाए तो वो किसानों के लिए बहुत अच्छा है।
जी। कुल मिला के हेल्पिंग Budget नहीं, एम्पावरिंग एम्पावरिंग Budget कह सकते हैं।
बहुत हेल्प एम्पावरिंग Budget है, महिलाओं के लिए किया, बुज़ुर्गों के लिए किया, किसानों के लिए किया, आप गरीब लोगों के लिए किया, सारे अगर देखा जाए तो ये बहुत ही ज़बरदस्त, ऐसा सोचा नहीं था, जो चीज़ सोची नहीं जाती और वो चीज़ हो जाए तो इसको कहते हैं कि वास्तव में जो हमारे दिल में थी वो चीज़ इस सरकार ने कर दी।
या जी। जी। हम्म। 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 जी।
तो एक वो एक हेल्पिंग Budget रहा।
जी। नितिन जी, चूँकि डिजिटलाइजेशन बढ़ रहा है, ई कॉमर्स इंडस्ट्री में काफ़ी बूम है, क्या इस Budget में कोई ऐसे विशेष प्रावधान ई कॉमर्स इंडस्ट्री के लिए?
हम्म। ई कॉमर्स एक ऐसा सेक्शन था, बिजनेस हाउसेज थे जो आम रिटेलर्स को परेशान कर रहे थे, तो जिसके कारण छोटे दुकानदार थे वो थोड़ी से परेशान हो रहे थे।
जी। हम्म। जी।
हालांकि कंज्यूमर के पास चीज़ें अच्छी जा रही थी, अच्छा कॉम्पिटिटिव रेट्स था, पर अगर दूसरी जगह देखा जाए तो जो छोटे दुकानदार थे वो बेचारे फंस जा रहे थे, क्योंकि वो यूँ कह रहे थे कि हम कैसे इनके साथ कॉम्पिटिट करें, क्यों।
जी।
तो सरकार ने उन छोटे दुकानदारों के बारे में भी सोचा, उसके अंदर एक पॉलिसी लेकर आए हैं जिसमें ये है कि आप जो ई कॉमर्स वाले डंपिंग कर लेते थे या डायरेक्ट मैन्युफैक्चरिंग से बात कर लेते थे कोई एक प्रोडक्ट के लिए, कोई भी प्रोडक्ट हो, और उसको होल्ड कर लेते थे, फिर अपने ज़रिए से उस चीज़ को बेचते थे, वो चीज़ अब सरकार ने उसको मनाही कर दी है कि आप ऐसा नहीं कर सकते, ये सबके लिए एक ही रेट होना चाहिए, मैन्युफैक्च मैन्युफैक्चरर सबको ही देगा, ना कि सिर्फ आपको देगा।
जी।
तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ करी है। और एक रियल एस्टेट में भी मैं इसके साथ और बताना चाहूँगा, वो भी बहुत अच्छी चीज़ की है कि जैसे किसी इंसान के पास एक मकान था, वो अपने पेरेंट्स के लिए भी एक एक मकान और लेना चाहता है, तो दो मकान के लिए भी उसने कहा कि आपको कोई नोशनल टैक्स नहीं लगेगा अगर आपने दो मकान है, एक मकान बेचकर अगर आप दो मकान ले लेते हैं, चाहे वो खाली भी पड़ा रहेगा तो भी टैक्स नहीं लगेगा।
हम्म। जी। हम्म हम्म। जी। जी, ये कुछ अच्छे प्रावधान इवन स्टैंडर्ड डिडक्शन में जो बढ़ोतरी की गई।
तो ये ना हाँ, और जीएसटी में भी एक प्रावधान हो रहा है, रियल रियल एस्टेट में अभी बारह परसेंट का इसमें टैक्सेस है, तो उसको भी कंज्यूमर की तो डिमांड है कि तीन परसेंट होना चाहिए, शायद सरकार आने वाले टाइम में उसको पाँच परसेंट कर रही है और अफोर्डेबल सेगमेंट वाले को तीन परसेंट कर रही है।
जी। जी। हम्म हम्म। जी जी। नितिन जी, चूँकि आप कंज्यूमर एक्टिविस्ट रहे हैं और सालों साल पहले ये कहा जाता था caveat emptor, let the buyer be aware, लेकिन अब वो कैविएट वेंडिटर में तब्दील हो गया है, let the seller be aware.
yes हाँ हाँ।
क्या लगता है इस Budget के आने से कंज्यूमरिज्म में, कंपटीशन में क्या चेंजेस आएंगे?
कंज्यूमरिज्म में बहुत चेंजेस आएंगे, लोगों के पास परचेजिंग पावर बढ़ जाएगी, क्योंकि जो पाँच लाख का जो प्रावधान जो किया है सरकार ने, इससे है ना अब लोग और ख़रीदेंगे, रिटर्न्स भरेंगे।
जी। हम्म हम्म
मैं इसका इस Doordarshan से यही माध्यम से यही कहना चाहूँगा कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स भरें, अगर टैक्स नेट टैक्स को अवॉइड ना करें। सरकार आपके साथ है, ऑनेस्ट टैक्स पेयर्स को सरकार शाबाशी देगी।
जी।
अगर आप पैसा छुपाएंगे तो परेशान ज़्यादा होंगे, और अगर आप ऑनेस्टली टैक्स देंगे तो आपके पास कई विकल्प खुले हैं।
<laughs> जी।
आप मकान खरीद सकते हैं, गाड़ी खरीद सकते हैं, कुछ भी खरीद सकते हैं, कोई पूछने वाला नहीं है, क्योंकि आप ऑनेस्टली टैक्स दे रहे हैं, आप बता सकते हैं।
जी। नो डाउट कैपिटल एनहांसमेंट आप ही को मदद करेगा।
हाँ, आप ही की मदद से।
और जैसे अगर बात की जाए नितिन जी, इन दिनों कॉस्ट ऑफ लिविंग बहुत बढ़ रहा है, तो क्या ये Budget इस इशू को भी एड्रेस करता है?
हम्म। कॉस्ट ऑफ लिविंग, देखिए हर चीज़ की चीज़ों की रेट्स थोड़े कट ऑफ हुए हैं। आप दाल और सब्जीज़ वगैरह जो भी आप मार्केट में देखें, पहले डेढ़ सौ दो सौ रुपये किलो थी, अब वो पचास रुपये साठ रुपये किलो हो गई है।
जी।
तो ऑलरेडी इस सरकार ने इन चीज़ों पर बहुत कंट्रोल किया है, आने वाले टाइम में और भी कंट्रोल करेगी। अच्छे अच्छे जो जो बनाएंगे इस तरह से होल्डिंग के लिए, जो सामान होल्डिंग के लिए वेयर हाउसेस जिसे कह, कहते हैं, अगर ये सरकार ये सब चीज़ें ज़्यादा बनाएगी, कोल्ड स्टोरेज ज़्यादा बनाएगी, तो नेचुरली जो किसान है उसके ऊपर भी ध्यान रखा जाएगा, किसान की पैदा ना मदद।
जी। हम्म जी, कुल मिलाकर हर वर्ग की मदद होगी। चलते चलते नितिन जी, आपके क्लोजिंग रिमार्क्स इस Budget पर कंज्यूमर के लिहाज से।
इसके इसमें यही है रिमार्क कि ये Budget बहुत अच्छा है, इसका फ़ायदा कंज्यूमर को उठाना चाहिए और ये देखना चाहिए कि ऑनेस्टली वो टैक्स पे करे, और अगर प्रॉपरली अगर वो टैक्स पे करेगा तो ये इसमें देश में उन्नति रहेगी और और उसको भी परेशानी नहीं रहेगी।
जी। हम्म। जी।
छुपाने से कुछ नहीं, कोई चीज़ छुपती नहीं है, कभी ना कभी उजागर आती है, तो उसको परेशानी परेशानी होती है।
जी। जी। जी।
तो ये मैं यही कहूँगा कि टैक्स पे करोगे तभी देश में आप योगदान दोगे, तभी सरकार आपके लिए कुछ सोच सकेगी, आप सरकार के पास भी पैसा आएगा तो अच्छे school, colleges, quality of air और रेलवेज़ और हवाई यात्राएं आपके लिए और सस्ती सस्ती चीज़।
जी। निश्चित निश्चित देश के प्रति अपनत्व की भावना रखें, टैक्स प्लानिंग करें, टैक्स इवेजन नहीं। On this note Nitin ji, आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं जो आप कार्यक्रम में जुड़े और ज़रूरी जानकारियां प्रेषित की।
evasion.
आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you.
तो दर्शकों, इस वक्त समय हो गया है आपसे अनुमति लेने का। Good Evening India में बस यहीं तक। दीजिए इजाज़त, नमस्कार।